दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल Rajiv competitive classes में। दोस्तों आइए आज हम जो आपको बताने वाले हैं वो आपका है सातवां चरण। जी हाँ, सातवां चरण से आज चार चार नए update आ गए हैं और वो चारों को आप आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, चारों को जाना इंपॉर्टेंट है। ठीक है दोस्तों, और जो सातवें चरण का जो update है वो आपका चार चार इसमें update है, तो पूरा वीडियो देखिएगा तो आपको समझ में आने वाला है क्या है update. चार चार update है। तो सबसे पहला update देख लेते हैं सातवें चरण का कि सातवें चरण की नियुक्ति की बारी शुरू हुई तैयारी। जी हाँ, पहला update है, चार चार और तीन update हम पीछे सीख बाद में सीखेंगे। तो आइए देखते हैं क्या है कि आज शिक्षा प्रतिनिधि पटना, जी हाँ पटना से खबर है कि राज्य में सातवें चरण की प्रारंभिक शिक्षकों की नियुक्ति की तैयारी शुरू हो गई है। इसके लिए प्राथमिक एवं मध्य मध्य विद्यालयों में मूल कोटि एवं स्नातक कोटि के शिक्षकों की रिक्ति सर्वोच्च प्राथमिकता के आधार पर शिक्षा विभाग द्वारा ली है। रिक्तियों में छठे चरण की प्रारंभिक शिक्षकों की बहाली में खाली रह गए पद भी शामिल हैं। रिक्त पदों की गणना की समीक्षा शिक्षा विभाग द्वारा 12 जून को की जाएगी। आगे है आपका कि रिक्तियों का ब्यौरा ईमेल से भेजने को लेकर प्राथमिक शिक्षा निदेशक रवि प्रकाश द्वारा शुक्रवार को जिला शिक्षा पदाधिकारियों एवं जिला कार्यक्रम पदाधिकारियों स्थापना को दिए गए हैं। इसमें खास बात यह है कि ईमेल से रिक्तियों का ब्यौरा भेजने के लिए जिला शिक्षा पदाधिकारियों एवं जिला कार्यक्रम पदाधिकारियों स्थापना को समय भी शुक्रवार तक पदाधिकारियों एवं जिला कार्यक्रम पदाधिकारियों स्थापना 26, जी हाँ लिखा हुआ है 26 मई को भी निर्देश दिए गए थे। उसमें अगले अगले नियोजन की कार्रवाई प्रारंभ करने के पूर्व जहां नियोजन की का प्रक्रिया वातावरण वर्तमान सॉरी वर्तमान चरण में पूर्ण हुई हो, वहां जून 30 यानी 30 जून 2022 तक रिक्ति पदों की गणना 31 मई 2022 की स्थिति के अनुसार विद्यालयवार एवं नियोजन इकाईवार करने के संबंध में निर्देश दिया गया था। शिक्षा विभाग द्वारा 12 जून को की जाने वाली प्रारंभिक शिक्षकों के रिक्ति पदों की गणना की समीक्षा के लिए प्राथमिक शिक्षा निदेशक रवि प्रकाश। ठीक है, तो ये एक update हो गया। अब दूसरा update इसका क्या है? दूसरा update यहीं पर है कि सातवें चरण की नियुक्ति की, जी हाँ सातवें चरण की नियुक्ति की, तो क्या है पूरा update आइए देखते हैं कि द्वारा शुक्रवार को जिला शिक्षा पदाधिकारी एवं जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना के लिए ब्यूरो में वर्ष 2019 से 2022 के प्रकाशित रिक्ति के विरुद्ध आपका नियुक्ति के उपरांत रिक्त रह गए पदों का विवरण 31 मार्च 2022 तक सेवानिवृत्ति त्याग पत्र एवं सेवा मुक्ति के कारण रिक्त तथा छात्र शिक्षक अनुपात में शिक्षक पद की आवश्यकता की विद्यालयवार व नियोजन इकाईवार पदों का समेकित विवरणी शामिल है। आगे है इसी में आपका देखिए, आगे है आपका कि आपको याद दिला दूं कि छठे चरण की नियुक्ति में प्रारंभिक शिक्षकों के नब्बे हज़ार सात सौ बासठ पदों थे। इन विरुद्ध के, इन पदों के विरुद्ध तकरीबन बयालीस हज़ार शिक्षकों की बहाली हुई और इसके साथ ही तकरीबन अड़तालीस पद खाली रह गए, अड़तालीस हज़ार पद खाली रह गए और अब सातवें चरण की बहाली में शामिल होंगे। इस, इसके साथ सातवें चरण के लिए तकरीबन तीस हज़ार रिक्तियां संभावित है। इसमें माना जा रहा है कि सातवें चरण की प्रारंभिक शिक्षकों की बहाली में तकरीबन अस्सी हज़ार पद होंगे। आगे है आपका, आगे है आपका यहाँ पर देखिए कि एस टी टी अभ्यर्थियों संघ का पांचवा दिन भी धरना प्रदर्शन। तो ये एस टी टी अभ्यर्थी हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है कि पटना एस टी टी 2019 के अभ्यर्थियों के अनिश्चित कालीन धरना के पांचवें दिन भी आंदोलन जारी रहा। शुक्रवार को भाकपा माले विधायक दल के नेता महबूब आलम ने भी धरना पर पहुंचकर समर्थन किया। इसमें अभ्यर्थियों ने कहा कि एस टी टी की बहाली अंकों के आधार पर हो। इसके साथ अतिरिक्त सभी अभ्यर्थियों को ऑनलाइन माध्यम से केंद्रीयकृत माध्यम से नियुक्ति करने, जून 2022 तक रिक्तियों की एस टी टी और आपका दिया हुआ यहाँ पर देखिए कि 19 में शामिल करने आदि की मांग रखी। धरना स्थल पर सुजीत कुमार, पी के कुमार, अनीश कुमार, अनिल कुमार, गौतम, रूपेश, अभिषेक झा आदि थे। और आपका आखिरी जो इसका update है ये वो देख लेते हैं। आखिरी update है कि नियोजन की प्रक्रिया पूरी तरह ऑनलाइन हो। तो ऑनलाइन हो क्या है, क्या है कि एस टी टी 2019 के अभ्यर्थियों का अनिश्चितकालीन धरना का पांचवा दिन भी जारी रहा। आंदोलन को मिल रहा है व्यापक समर्थन, जिसे आज भाकपा वाले विधायक दल के नेता महबूब आलम भी धरना स्थल पर पहुंचकर समर्थन दिया, जिसमें फिर से भी वही मांग एस टी टी उन्नीस की बहाली मार्क्स के आधार पर हो। सरकार एस टी टी 2019 के परीक्षा परिणाम में चयनित होने के एक साल के बाद भी बहाली शुरू नहीं हुई की है। और आपका दिया हुआ है बी एस ई बी के द्वारा रिजल्ट के साथ आ, साथ स्कोर कार्ड भी बांट दिया गया है। इसलिए हम सभी एस टी ई टी 2019 अभ्यर्थियों का बस एक ही मांग है कि सरकार नियमावली संशोधित कर एस टी ई टी के अंक के आधार पर आगे बढ़े और गुणवत्तापूर्ण को लेकर बड़े आगे बढ़े। और एस टी टी उन्नीस आंदोलन के नेता आलोक यादव ने शिक्षक भर्ती बोर्ड की मांग की है। तो ये आपका एक पूरा update है, ठीक है दोस्तों। तो ये आपके चार update थे जो मैंने आपको बताया। सबसे ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है आपका, इसको आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। साथ में चैनल से जुड़ी update हमारे चैनल पर पाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो सुनाई वीडियो को लाइक कर दें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।